नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Yadav और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel voice of Divyang. मैं हूं Rahul Yadav, आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel voice of Divyang. दोस्तों, मैंने यह चैनल दिव्यांग भाई बहनों के लिए बनाया है, खास करके दिव्यांगजनों के लिए बनाया है, जो दिव्यांगजन ना जानकारी के अभाव में सरकार की जो योजनाएं हैं और जो हमारे कानूनी अधिकार हैं उनसे वंचित रह जाते हैं ना जानकारी के अभाव में। मेरा मकसद इस चैनल के माध्यम से उन दिव्यांगजनों तक जो हमसे जुड़ी जानकारी है, दिव्यांगजनों से जो जुड़ी जानकारी है, उनको पहुंचाना है। दोस्तों, मैं भी हंड्रेड परसेंट दिव्यांग हूं और मैं आजमगढ़ उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूं। आजमगढ़ उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूं और मुझे भी बचपन से दिव्यांगता है। दोस्तों, दिव्यांगजनों के जीवन में तमाम समस्याएं आती हैं। समस्या तो बहुत आती है, लेकिन अगर इन समस्याओं को हम समस्या मान के बैठ जाएंगे तो हम कुछ अपने जीवन में नहीं कर पाएंगे। समस्या है, समस्या को हमको समस्या नहीं मानना है, उन समस्याओं से हमको लड़ना है और आगे बढ़ना है। दोस्तों, मैं भी ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई किया हूँ और मेरे भी जीवन में तमाम दिक्कतें आईं, लेकिन मैंने उन दिक्कतों को कभी दिक्कत नहीं समझा और मैंने कभी अपने आप को दिव्यांग नहीं समझा। मैंने अपने दिमाग से ये बात निकाल दी कि मैं दिव्यांग हूँ और एक सकलांग व्यक्ति की तरह से मैंने अपनी समस्याओं से लड़ा। दोस्तों, दिव्यांगजनों की सेवा करने की मेरे मन में बहुत पहले से भावना थी कि दिव्यांगजनों की सेवा की जाए, मगर कोई ऐसा प्लेटफार्म नहीं मिल पा रहा था जिसकी वजह से, जिसके ज़रिए दिव्यांगजनों की सेवा या मदद की जाए। मेरे अंदर ये दिमाग में मेरे ये बात आई कि दिव्यांगजनों की सेवा क्यों ना यूट्यूब चैनल के माध्यम से की जाए और जो नई जानकारी है, जो हमारे अधिकार हैं, जो सरकार की स्कीमें हैं और जो भी योजनाएं हैं, उनको दिव्यांगजनों तक पहुंचाया जाए। जो हमारे भाई दिव्यांगजन इससे वंचित रहते हैं, उनको ये जानकारी दी जाए। दोस्तों, इसी मकसद से मैंने इस चैनल को बनाया है। दोस्तों, धीरे धीरे जब मैं पाँच साल का हुआ और लोगों को स्कूल जाते हुए देखता था तो मेरे अंदर भी पढ़ने की जिज्ञासा होती थी। दोस्तों, पहले तो इसी सरकार की कोई yojana भी नहीं थी कि जहाँ पे ज़्यादातर ट्राई साइकिल बांटी जाए या जो भी कोई ऐसी स्कीम भी सरकार की नहीं थी। तो दोस्तों, मेरे लिए गुड लक था, मैं मैं एक भाग्यशाली हूँ कि जब मैं जो पाँच साल का हुआ, पढ़ने लायक हुआ, तो मेरे गांव के बगल में, मेरे घर के कुछ ही दूर पर एक विद्यालय खुल गया और उस विद्यालय में मैं पढ़ने के लिए जाने लगा और ज़मीन पर घसीटते हुए ही विद्यालय जाता था। दोस्तों, मैंने कभी स्पेशल स्कूल का सहारा नहीं लिया, कभी इसकी स्पेशल स्कूल में पढ़ने के लिए नहीं गया, सामान्य स्कूल में पढ़ा और ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई की। मैं कभी भी स्पेशल स्कूल में नहीं पढ़ा। जब भी पढ़ा सामान्य स्कूल में पढ़ा और सामान्य लोगों के साथ बैठकर सामान्य तरीके से पढ़ाई की। कभी भी स्पेशल स्कूल का सहारा नहीं लिया और ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई किया। हालांकि जब मेरा सेंटर जाता था तो मैंने सेंटर के लिए सेल्फ सेंटर की मांग की। हालांकि हाई स्कूल में वैसे ही सबका सेल्फ सेंटर था तो मेरा भी सेल्फ सेंटर रहा, लेकिन इंटर में जब मेरा सेंटर गया तो मैंने सेल्फ सेंटर की मांग की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई और सेल्फ सेंटर नहीं हुआ और मेरा भी सेंटर गया और मैंने भी सामान्य जनों के साथ ही ट्राई साइकिल से ही परीक्षा देने के लिए गया। और जब मैं बीए की परीक्षा देने के लिए गया तो सेकंड फ्लोर पे मेरी परीक्षा हुई, जो कि सेकंड फ्लोर पे मैं परीक्षा देने के लिए मेरा जो परीक्षा रूम था वो सेकंड फ्लोर पे था। और हालांकि प्रिंसिपल ने मुझे जब देखा कि इतनी मेहनत से मैं सीढ़ी पे चढ़ के ऊपर परीक्षा देने के लिए जाता हूँ तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा कहो तो मैं व्यवस्था नीचे ही कर देता हूँ, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं अपने दोस्तों के साथ सेकंड फ्लोर पे ही परीक्षा दूंगा। और मैं ऊपर ही सेकंड फ्लोर पे अपने दोस्तों के साथ ही परीक्षा दिया, सीढ़ियों से चढ़ के जाता था सेकंड फ्लोर पे। तो दोस्तों ट्राई साइकिल से ही परीक्षा देने के लिए जाता था, काफ़ी दूर तक ट्राई साइकिल चलाता था और ट्राई साइकिल से ही ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई किया। दोस्तों एक दिव्यांग के जीवन में समस्याएं बहुत आती हैं, पर हमें उन समस्याओं से लड़ना है और अपने जीवन में आगे बढ़ना है। दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं अपने इस चैनल के माध्यम से अपने इस चैनल के माध्यम से सरकार की जो भी स्कीमें हैं, सरकार की जो योजनाएं हैं, उनको आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा और साथ ही ऐसे दिव्यांगजनों से आपको मिलवाऊंगा जो अपने जीवन में दिव्यांगता के बावजूद कुछ अलग करके और अपने अपना और अपने परिवार का जीविकोपार्जन कर रहे हैं। साथ ही ऐसे प्रतिभा प्रतिभावान दिव्यांगों से भी मिलवाऊंगा जिनके अंदर अनेक प्रतिभाएं छुपी हुई हैं और उनको बस ज़रूरत है लोगों के सामने रखने की और उनको निखारने की। नमस्कार दोस्तों, अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें, लाइक करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नोटि जो नए नोटिफिकेशन है वो दिव्यांगजनों तक पहुंचता रहे।